Hello friends, welcome to this YouTube channel. चलिए देखते हैं मार्केट कैसे मूवमेंट कर सकते हैं monday के दिन में nifty और banknifty में। पहले जानते हैं nifty में आप सभी को मालूम है अभी मार्केट क्या है, ऑल टाइम हाई के आसपास चल रहा है और ऑल टाइम हाई भी है मार्केट अभी। और सबका कहना है मार्केट अभी क्रैश करेगा, करेक्शन करेगा, वो भी मतलब ट्वेंटी परसेंट करेक्शन करेगा, टेन परसेंट करेक्शन करेगा। कोई तो बोल रहा है मार्केट पूरा ग्यारह हजार तक आ जाएगा nifty, मतलब बहुत लोग बहुत लोग ऐसा बात बोल रहे हैं। लेकिन मेरा कहने का मतलब है अगर मार्केट करेक्शन करेगा या फिर क्रैश करेगा उनका कहने का मतलब के हिसाब से, तो फिर वो क्यों चिल्ला रहे हैं भाई क्रैश करेगा क्रैश करेगा करके? वो तो अपना पोर्टफोलियो में अपना शॉर्ट सेल बना के चुपचाप बैठ गए होते, तो क्यों ये हल्ला मचा रहे हैं? सब बोल रहे हैं करेक्शन करेगा, क्रैश करेगा, ये करेगा, ये वो होगा, ये सब बेकार का चीज़ है। ये सब चीज़ में मतलब पूरा हंड्रेड परसेंट आपका माइंड फोकस मत करिए। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो फिर आप क्या है, रेजिस्टेंस और सपोर्ट जोन इसको फॉलो करिए। ये फॉलो करने से क्या होगा, आपका जो, जो भी है टारगेट है या स्टॉप लॉस है जो भी है उसके ऊपर डिपेंड करेगा आपका मनी मैनेजमेंट। ठीक है, अगर आप राइट वे में ट्रेडिंग करना चाहते हैं और राइट वे में मनी मैनेजमेंट फॉलो करना चाहते हैं, मैं आपके लिए बहुत सारा वीडियो लाने वाला हूँ। थोड़ा shorts वीडियो डाल रहा था, अभी क्या कर रहा हूँ मैं लॉन्ग वीडियो डालने के लिए ट्राई कर रहा हूँ। और फिलहाल अभी मैं भी थोड़ा फ्री हो गया हूँ, उस हिसाब से मैं ट्राई करूँगा हर दिन नहीं तो हर वीक में एक या दो से ज़्यादा वीडियो जो कि आपके लिए नॉलेजेबल होगा, कुछ आइडिया लेके आऊँगा जो कि ट्रेडिंग के रिलेटेड होगा, stockmarket के रिलेटेड होगा, ये वीडियो मैं आपके लिए ज़रूर लाऊँगा। तो फिर इससे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए आप मेरे वीडियो को देखते रहिए और मेरा चैनल जो है उसको subscribe. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो फिर लाइक बटन प्रेस कर दीजिएगा। चलिए जानते हैं अभी मार्केट कैसे मूवमेंट करेगा monday के दिन में। ठीक है, फ्राइडे में क्या हुआ था, nifty ने क्लोजिंग कहाँ पर दिया है 22,194 में। ओके, और वो भी क्या हुआ है, मार्केट एक गैप ऑफ ओपनिंग हुआ, उसके बाद थोड़ा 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 करके मार्केट नीचे के लेवल में आ गया। अभी क्या हुआ देखिए, उससे पहले थर्सडे के दिन में मार्केट ने एक अच्छा मूवमेंट दिया है जो कि एक मतलब हेल्दी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम दिया है nifty ने, और banknifty ने भी सेम मोमेंटम दिया था। फिलहाल banknifty से nifty थोड़ा अच्छा मोमेंटम किया था और फ्राइडे के दिन मार्केट थोड़ा जस्ट डिसेंट डाउनफॉल हुआ है। तो फिर देखेंगे मार्केट अभी कहाँ पे है, 22,194 मीन्स 22,200 समझ लीजिए। ओके, तो वो एक राउंड लेवल है। और मार्केट ये जो मूवमेंट किया था, कहाँ से मूवमेंट किया था, 21,870 से ये मार्केट मूवमेंट किया कहाँ पर, ये 22,300 के आसपास मूवमेंट किया था, करीबन 420 पॉइंट्स मार्केट ने मूवमेंट किया है। उसके बाद अगर आप हम वेव एनालिसिस फॉलो करेंगे तो मार्केट क्या करेगा, मार्केट हमेशा कैसा मूवमेंट करता है, ऐसा जाएगा, ऐसा आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, ऐसा करके मार्केट में मूवमेंट करता है। तो उस हिसाब से अगर हम देखेंगे मार्केट ने इधर से क्या बनाया, सपोर्ट बना के मार्केट ने ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद थोड़ा ऐसा डीप आया, मतलब डाउन की तरफ आया। फिर वेव एनालिसिस के हिसाब से ये क्या करेगा, अगर ये जो लेवल है मार्केट का, ये उसका क्या है, रेजिस्टेंस जोन। अगर इसको मार्केट ने ब्रेक किया, ये लेवल को, ये लेवल को अगर ब्रेक कर दिया तो फिर मार्केट क्या करेगा, ऐसा ऊपर करके चला जाएगा। हम क्या करेंगे, मंडे के दिन में कैसा फोकस करेंगे, मतलब मार्केट में प्लान कैसे करेंगे प्रॉफिट बुकिंग करने के। मार्केट में क्या करेगा, मार्केट हर रोज मूवमेंट करेगा 100-200 पॉइंट, हमको वो नहीं चाहिए। मार्केट में हमारे लिए वो एक्चुअली क्या है, बड़े लोग के लिए, ठीक है। हमको क्या है, थोड़ा प्रॉफिट लेना है और मार्केट से निकल जाना है, हमको लेना देना नहीं है मार्केट क्रैश कर जाए, मार्केट 5000 पॉइंट ऊपर चला जाए, जो भी है हमको लेना नहीं है। हमको क्या है, मार्केट से 2-3% लेना है, बस हमारा काम हो गया, मार्केट से निकल जाना है। 2-3% मतलब क्या, हमारा कैपिटल का two to three percent per day के हिसाब से, जो भी जैसा मतलब ट्रेड का प्लानिंग करता है, सेटअप करता है, उस हिसाब से मैं बोल रहा हूँ। तो इस अभी देखिए मार्केट कहाँ तक नीचे आ सकता है। अभी देखिए 22,300 हो गया रेजिस्टेंस लेवल, अभी मार्केट उधर से क्या हुआ, रेजिस्टेंस बन के नीचे की तरफ आ रहा है। अगर उसका सपोर्ट कहाँ पे है, देखिए इधर एक सपोर्ट है मार्केट का, कहाँ पे है, ये देखिए ये लाइन पे एक सपोर्ट है 22,180 या 200, जो कि रिसेंटली मार्केट ने जहाँ पर क्लोजिंग किया हुआ है। अगर इसको ब्रेक करता है तो फिर उसके बाद मार्केट को 22,100 समथिंग इधर हो जाएगा उसका नेक्स्ट सपोर्ट लेवल, ये, ये लेवल पे हो जाएगा, यहीं पे कहीं पे सपोर्ट हो जाएगा। उसके बाद मार्केट ऐसा अपवर्ड की तरफ मूवमेंट कर सकता है टुवर्ड्स टू टू हंड्रेड फाइव hundred something, okay. तो अगर मार्केट नीचे की तरफ मूवमेंट किया तो फिर हम कैसे प्लानिंग कर सकते हैं, ये देखिए 22,000, ये क्या है, राउंड लेवल है। मार्केट हमेशा क्या करता है, जो भी डिसेंट प्राइस है उसका जो राउंड लेवल होता है, जैसे कि 22,000 हो गया, 21,000 हो गया, 22,500 हो गया, ये सब लेवल में क्या करेगा, आइदर रेजिस्टेंस करेगा, नहीं तो सपोर्ट लेवल को फॉलो करके मार्केट ऊपर जाएगा, नहीं तो नीचे जाएगा। अगर मार्केट ने 22,000 को ब्रेक किया, 22,000 को ब्रेक किया, तो हम क्या प्लानिंग कर सकते हैं, यहाँ पर, यहाँ पे जो मार्केट ने सपोर्ट लेके गया था, यहाँ तक हमारा प्लानिंग रह सकता है 21,900 समथिंग, 100 पॉइंट्स टू टू हंड्रेड पॉइंट्स हमारा टारगेट रह सकता है। ओके, ठीक है, ये हो गया हमारा nifty में। ओके, और एक बात देखिए, nifty में ये है, देखिए ये एक सपोर्ट जोन है, कहाँ पे 21,700। अगर इसको भी ब्रेक करता है तो फिर हमारा नेक्स्ट टारगेट क्या हो जाएगा, 21,700। जब तक मार्केट 21,000 का लेवल ब्रेक नहीं करता, कौन सा लेवल, 21,000 लेवल nifty में, तब तक मार्केट का क्रैश कुछ करेक्शन मेरे को मतलब कुछ नजर में नहीं आ रहा। 21,000 जब क्रॉस करेगा तो फिर मार्केट थोड़ा बहुत करेक्शन आ सकता है 20,000 तरफ, इधर तक आ सकता है, मतलब 1,000 पॉइंट का एक डाउन टर्न का मोमेंट हमको देखने को मिल सकता है। ये nifty का बात चला गया। अभी क्या करेंगे, monday के लिए या नेक्स्ट वीक के लिए क्या प्लानिंग रहेगा, हमारा फर्स्ट टारगेट है 22,100, सेकंड टारगेट होगा 22,800 समथिंग रहेगा, एंड थर्ड टारगेट क्या होगा 21,700 करीब हमारा ऐसा टारगेट रहेगा। ओके, अभी देखते हैं banknifty कैसा मूवमेंट कर सकता है। देखिए banknifty में आप जब से देख रहे हैं, ये देखिए ये banknifty का चार्ट रह गया। banknifty देखिए एक एक डब्ल्यू पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है। ये देखिए banknifty ने एक ऐसा आया, फिर आया, फिर इधर देखिए सपोर्ट बना के फिर ऊपर गया, फिर इधर रेजिस्टेंस हो गए, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया। मतलब ये एक डब्ल्यू पैटर्न जैसा बना रहा है, इधर एक सपोर्ट और इधर एक सपोर्ट, दो सपोर्ट लेके banknifty ने अभी ऊपर की तरफ मूवमेंट किया है। तो ऊपर की तरफ मूवमेंट करने के बाद वेव एनालिसिस के हिसाब से ये थोड़ा नीचे आएगा, नीचे आने के बाद फिर ऊपर उठेगा, तो फिर हमारा ये टारगेट होना चाहिए। कौन सा टारगेट होना चाहिए, 46,500। ये हमारा नेक्स्ट वीक का टारगेट हो सकता है। और भी मार्केट कहाँ पर है, 46,811 पे, राइट। तो ये अगर 46,550 या 500 समथिंग यहाँ पर अगर सपोर्ट लेके ऊपर जाएगा तो हम आने वाला टाइम में 48,000 को देखने के लिए मिल सकता है, यहाँ पर देखने के लिए मिल सकता है 41,000 में। अगर ये इधर कहाँ पे, यहीं पे कहीं पे, मतलब 46,500 समथिंग इधर कहाँ पर सपोर्ट लेके अगर ऊपर जाएगा तो फिर 48,000 हमको देखने के लिए मिल सकता है। और monday के दिन हमारा कैसा प्लानिंग रहेगा, देखिए सिंपल सा हमारा 15 मिनट टाइम फ्रेम में चार्ट करेंगे, ये रहेगा हमारा पहला टारगेट 46,400 समथिंग रहेगा हमारा फर्स्ट टारगेट। कहाँ पर, डाउन की तरफ। अगर मार्केट यहाँ से मतलब नीचे आके फिर ऊपर जाएगा, नीचे आएगा फिर ऊपर आएगा, अगर मार्केट ने मतलब गैप ओपनिंग कर दिया तो फिर ये रहेगा हमारा रेजिस्टेंस 47,180। अगर यहाँ से रेजिस्टेंस मेंटेन करके नीचे आएगा तो फिर मार्केट थोड़ा क्या करेगा, ज़्यादातर गैप ऑफ ओपनिंग होने के बाद मार्केट थोड़ा नीचे आता है, फिर ऐसे ऊपर जाता है, राइट। गैप फिलिंग करेगा उसके बाद ऊपर जाएगा, ऐसा मूवमेंटिंग करता है मार्केट ने। अच्छा, अगर ऊपर की तरफ अगर मार्केट ने समझ लीजिए फ्लैट खोल गया, banknifty ने फ्लैट खोला, फ्लैट खोलने के बाद ये थोड़ा बहुत क्या करेगा, यहाँ साइडवेज का मूवमेंट करेगा। साइडवेज मूवमेंट करने के बाद ये देखिए ऐसा साइडवेज मूवमेंट करेगा, मूवमेंट करने के बाद ये जो 46,000 या 47,000 हो गया, ये जो राउंड लेवल है उसको ब्रेक करके मार्केट ने ऊपर चला जाएगा। मार्केट क्या करेगा, ऊपर चला जाएगा। तो उस हिसाब से अगर हम देखें कि banknifty में ये हमारा 47,000 अगर ऊपर लेवल ब्रेक किया, 47,000 का लेवल अगर ब्रेक किया तो फिर हम 48,000 आने वाले टाइम में देख सकते हैं। और डाउन की तरफ अगर 46,500 फर्स्ट टारगेट हमारा, अगर फ्लाइट खोल के नीचे तरफ आया तो फिर 46,400 समथिंग हम देख सकते हैं या 500 समथिंग देख सकते हैं। और उसके नीचे कहाँ तक मार्केट आ सकता है ये देखिए, उसका जो और एक सपोर्ट जोन यहाँ पे 45,500 समथिंग, यहाँ पर मार्केट सेकंड टारगेट हमारा हो गया forty six, forty five thousand five hundred something आ रहा है। अगर ये ब्रेक करेगा तो कौन सा लेवल 46,400 ब्रेक करेगा तो मार्केट 45,500 समथिंग में आ सकता है। तो ये सब रह गया हमारा monday या नेक्स्ट वीक के लिए nifty और banknifty के लिए प्लानिंग रह गया। तो देखिए ये जो ट्रेडिंग है ना, ये मतलब एक, ये एक माइंडसेट होता है, पहला चीज़ ये एक माइंडसेट होता है। सेकंड चीज़ है इसमें क्या है, गैम्बलिंग नहीं करने का, रिस्क एंड रिवार्ड हमेशा फॉलो करने का। देखिए मेरे को क्या है, मेरे को मार्केट से मार्केट इधर नीचे आएगा नहीं तो ऊपर जाएगा, दोनों में से, या नहीं तो साइड होगा। अच्छा, मैं आइदर बायर हूँ या सेलर हूँ या फिर मैं हेजिंग करता हूँ, तीन चीज़ करूँगा मार्केट में। अच्छा, मेरे को एक्चुअली क्या चाहिए, प्रॉफिट चाहिए मार्केट से। मैं आइदर शॉर्ट सेल करके पैसा का इनकम कर सकता हूँ अगर मार्केट नीचे आया तो, अगर मार्केट ऊपर गया तो बाय करके प्रॉफिट कर सकता हूँ, अगर मार्केट साइड वेज गया तो मैं हेज करके प्रॉफिट इनकम कर सकता हूँ। तो उस हिसाब से मेरे को फोकस करना है। आइदर मार्केट कल के डेट में वन थाउजेंड पॉइंट नीचे गिरा या फिर हज़ार पॉइंट ऊपर चला गया, तो उस हिसाब से हम फॉलो करेंगे। आज का वीडियो में इतना था। आने वाला टाइम में मैं बहुत सारे वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा, बहुत सारे इन्फॉर्मेशन stockmarket के रिगार्डिंग, ट्रेडिंग के रिगार्डिंग, टेक्निकल एनालिसिस के रिगार्डिंग बहुत सारे वीडियो आप लोग के लिए पोस्ट करूँगा। अगर ये वीडियो आपको सच में कुछ सीखने के लिए मिला है, कुछ जानने के लिए मिला है, कुछ भी मिला है, तो फिर वीडियो को लाइक करिए और मेरा चैनल को subscribe करिए। जितना सब्सक्राइबर ज़्यादा आता रहेगा, मैं उतना ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो, टेक्निकल वीडियो मैं आप लोगों को शेयर करता रहूँ। तो thank you for watching this video.